शाleकर दोस्तो आपका हमारी चैनल पर स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे बिहारी की भाशा शहली दोस्तो वीडियो को अंतख जरूर देखेएगा आपके लिए बहुत ही लाबकारी सी दोने वाले वीडियो यदि आप हमारी चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे, बैल आइकन प्रेस कर लीजे, ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सकेगे, चलिए शुरू करते हैं, सबसे पहरे हमें बिहारी के बारे में थोड़ी जानकारी लिखनी होगी, बिहारी रीतिकाल के रिश्त कवी माने जाते हैं, इनका जन पंधासो पिच्चानवई इसवी में गवालियर में हुँआ था, याद रखिये सन, इनका जन कब हुआ था, पंधासो पिच्चानवई इसवी में, बिहारी का एक मात्र गरन्त, बिहारी सतसいます, जिसकी रचनां 160-62 इसवी में संपन याद रखिये जन्म कब हुआ 1595 इस्वी में और मृत्यू हुई थी इनकी 1663 इस्वी में बिहारी ने यद पी कोई लक्षन गरंथ नहीं लिखा तथा पी उन्हें रीति शास्त्र की अच्छी जानकारी थी जिसका उपयोग उन्होंने अपनी सतसई में किया है बिहारी जो थे उन्होंने लक्षन गरंथों की रशना नहीं की दोस्तों बलकि उन्होंने जो रीति शास्त की जानकारी प्राप्त की थी उसका प्रियोग उन्होंने अपनी एक मात्र गरंथ बिहारी सतसई में किया है बिहारी की ख्याती कमूल आधार उनका अन्यतम गरंथ बिहारी सतसई ह बिहारी को जितनी भी परसिद्धी प्राप्त हुई है वो अपने बिहारी सचसई के आधार पर ही प्राप्त हुई है जिसमें कुल मिलाकर 713 दोहे हैं याद रखिए बिहारी सचसई में कितने दोहे हैं 713 दोही हैं बिहारी जैपूर के मिर्जा राजा जैसिंग के दर्बारी कवी थे कहां के दर्बारी कवी थे मिर्जा राजा जैसिंग के दर्बारी कवी थे कहां जाता है कि जिस समय बिहारी जैपूर पहुंचे उस समय राजा जैसिंग आपनी छोटी रानी के प्रेम में इतन तब बिहारी ने यह दोहा लिखकर उनके पास भिजवा दिया। बढ़ गया था। तो यह जो व्यंग्यार्थ था कि राजा बच्ची रानी उनके जो रानी थी वो बच्ची थी अभी तो वो बड़ी हुई भी नहीं थी तो राजा अभी से उसके प्रेम में इतना मगन हो गया था। तो आगे चलकर राजा का क्या हाल होगा इस व्यंग्यार्थ को समझकर राजा ने तुरंत राज का समालना शुरू कर दिया था। उन्हों ने दोहे जैसे छोटे चंद में इतने भावों का समाविश किया है कि आलोजकों को उनके विशे में यह कहना पड़ा है। बिहारी ने गागर में सागर भर दिया है मतलब इनके जो छोटे छोटे दोहे हैं उनमें इतनी बड़ी बड़ी बात और इतने बड़े बड़े भाव परकट किये हैं कि लोगों ने कहा कि बिहारी की जो सथसई है वो गागर में सागर है मतलब छोटी सी मटकी में बड़ा सागर को ही निप्टा दिया है उनके सथसे के बारे में यह उक्ति कही जाती है सथसेया के दोहरे जो नाविक के तीर देखन में छोटे लगे घाव करे गंभी कहते हैं कि इनके जो दोहे हैं वो इस तरह के हैं जैसे नाविक के तीर हूँ देखने में तो छोटे लगते हैं वो तीर लेकिन घाव जो है वो बहुत ही गंभीर करते हैं अब इनकी भाशे शैली के बारे में पढ़ते हैं बिहारी का ब्रिजभाशा पर असाधारा नदिकार था उनको शब्द और वर्ण के सुभाव की परक थी शब्द और वर्ण उनके दोहों में नगों के समान जड़े हैं और रतनों की आभा भी खेरते हैं शब्द को मांजने, चमकाने, मोडने और सवारने की कलामे बिहारी सिध हस्त हैं उनकी रचना में ब्रिजभाशा अपनी परोड़ता और भाव संपनता में इठलाती हुई चलती हैं वहले और गती संगीत और रतन की विशेश्ताओं से युख्थ हैं उनकी भाशा प्रांजल प्रोड और सरस है उधारन के तोर पर हम ये दोहे लिख सकते हैं रस सिंगार मंजन की एक कंजन भंजन दैन अंजन रंजन हूं बिना खंजन गंजन नैन अंग अंग नग जगमगाती दीप शिखासी देः दिया बुझाए हूं रहे बड़ो उजेरो गेहे उप्योक्त दोहों से स्पश्च है कि भाव, अनुभूती और चेतना को बिहारी किस परकार मारमेख शब्दों और प्रभाव शाली विम्बों में परकट करने की शमतार रखते हैं भाशा की समाशक्ति का प्रियोग बिहारी ने किया है समाशक्ति का प्रियोग करते हुए बिहारी ने कम शब्दों में अधिक भाव परकट करने के लिए भाशा की समाशक्ति का प्रियोग बिहारी ने किया है बड़े बड़े परसंगों को भी दोहों को दो पंक्तियों में समाविष्च कर देने में उन्हें सफलता मिली है गुरुजनों से भरी सभा में देखिए दोस्तों जो सभा है वो गुरुजनों से भरी हुई है और इन गुरुजनों से भरी सभा में नायक नायका किस प्रकार आखों के संकेत से ही वारतालाप कर लेते हैं इसका चितरन निम्दोहे में वे करते हैं कहत नटत रीज़त खीज़त मिलत खिलत लजियात बहरे भौन में करत है नैनन ही सु बाद देखिए वे इशारे करते हैं कहते हैं जो नायक है वो कहता है इशारों में और जुनाईका है वो मना कर देती हैं, रीचती हैं, खिट जाती हैं, एक दूसरे को इसी तर हैं, चिडाते हैं, इशारों में ही मिलते हैं, और एक दूसरे से मिलकर खिलने की बात होती हैं, लजियाते हैं, शर्माते हैं, भरे भोन में, मतलब गुरुजनों से भरे भवन में वो इस तरह से नैनन ही में बात कर रहे हैं अलंकारों का परचूर मात्रा में प्रियोग उन्होंने किया है बिहारी ने यमक सलेश अलंकारों का प्रियोग परचूर मात्रा में किया है यथा निम्न दोहे में कनक शब्द का दो बार परियोग अलग-अलग अर्थों में करते हुए यमक का विधान किया गया है अब देखिए यमक अलंकार का उधारन किन्दी खुबसूरते से उन्होंने किया है एक कनक का आर्ट तो यहाँ पर होता है सोना धतूरा दूसरे का है सोना क्या होता है धन कहते हैं कि सोन और धतूरे में दोनों में क्या है क्या होता है दोनों में नशा एक को तो खाने से जब धतूरे को हम खाते हैं तब नशा होता है जबकि सोना जो होता है उसे जिसे भी मिल जाता है सोना उसमें नशा अपने आप हो जाता है उसे खाने की ज़रुद नहीं होती तो इसका मतलब धतूरे से ज्यादा नशा किसमे होता है सोने में शब्द अलंकारों के परियोग से बिहारी प्राय दोहरे अर्थों का समावेश करके चमतकारुदपन करती हैं बिहारी ने बिरिज भाषा के साथ-साथ भाषा की सज्जा के लिए संस्कृत के अनेक शब्दों को जड़ा है वहीं प्रमप्रागत काव्य के गिसे पीटे शब्दों को छोड़ कर अब्धी बुंदेलखंडी आदी भाशाओं से शब्द भी लिये हैं इसके साथ ही फार्सी उर्दु के शब्द तद्सम तद्भव शब्दों का प्रियोग भी उन्होंने किया है अब पढ़ते हैं की शैली के बारे में छोटे से दोहे में अपनी बात कहने के लिए अर्थ गामभीरिये और शब्द लागाव की स्थीति आवश्यक है बिहारी को इसमें अत्यन्त सफलता मिली है इनका उधारन के तोर पर ये जो कहा था दोहा पहत नटरत रीज़त खीज़त मिलत खिलत लज्जियात भरे भोन में करत है नैनन हूसो बात ये उधान के तोर पर हम यहां पर फिर से लिख सकते हैं इसमें समाज शैली के कारण सफलता मिली है श्रिंगार परधान रचना होते हुए भी सत्सई में भक्ती नीती के दोहे भी हैं जिसमें शैली बदलती रहती है एक आलोचक ने कहा है कि बिहारी की शैली भावों के अनुरूप बदलती रही है वेंजना परधान अलंकृत शैली बिहारी की परतिनीधी शैली है आप में पूर्ण जीवंद और समर्थ होती है बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए सोंक करे बहुनी हसे देन कहे नटी जाए देखे इसमें अलंकार के बिना ही पूरा चित उभारा गया जो नायका है वो नायक के साथ बात करना चाहती है और बात करने के लालच में वह नायक की जो मुरली है उसे छिपा देती है और जब नायक उसके मुरली के बारे में पूछता है तो सोंक खाकर कसम खा जाती है कि उसके पास मुरली नहीं है और जब नायक जाने लगता है तो उसकी जो बोहे हैं वो हसने लगती है जिसे हसता देखकर जो नायका वो समझ जाता है कि मुरली किसके पास है नायका के पास दैन कहे नटी जाए कसम खाकर बोहने तो हस रही है और फिर उसको देने से वो मना कर देती है विरह और सौंद्रिय के वर्णन में कर्पना प्रदान उहात्मक शैली का प्रियोग किया है इसमें आति शोक्ति पूर्ण वर्णन है दोस्तों आपने देखा होगा कि बिहारी निशकर शुरूप में हम कह सकते हैं वहारी के भाषया वारीच भाषया और उन्हों ने वुन्द्यल खंडी आवदी भाषयों के शब्तों को वि आपने सत्षरे में किया है इसके साथ ही फार संत्थSome सब्ध का प्रियोग उन्हा समार्ख शैली वहात्मक शैली वियंजने प्रधान अलंक्रिज शैळी आधी का प्रियोग जोण तो यदि आपको हमारे चैनल अच्छा लगा है वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा साथ में बैल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि अगली वीडियो का डोटिविएशन आप तक पहुं सके धन्यवाद